नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube channel growth education point में स्वागत है। इस वीडियो में हम आपको बतलाएंगे कि Assignment लिखने का सही तरीका क्या है। तो जो नए स्टूडेंट हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमें सपोर्ट करें। तो चलिए जानते हैं कि सबसे पहले हमें क्या करना है। सबसे पहले हमको ऊपर में यहाँ पे यहाँ पे हमें अपने सब्जेक्ट का नाम लिखना है और उसके साथ साथ कोड भी लिखना है और उसके साथ उसका सेशन लिखना है कि कौन सा सेशन का Assignment हम लिख रहे हैं। तो अगर मान लीजिए हिंदी लिख रहे हैं तो हम यहाँ पे लिखेंगे हिंदी, और टेंथ के लिए लिख रहे हैं तो दो सौ एक कोड है, और ट्वेल्थ के लिए लिख रहे हैं तो ये तीन सौ एक कोड है। उसके बाद यहाँ पे हम सेशन लिख देंगे दो हज़ार बाईस और तेईस, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे क्वेश्चन आएगा कि क्वेश्चन कौन सा लिख रहे हैं, तो हम पहले क्वेश्चन लिखेंगे क्वेश्चन नंबर एक, ठीक है। हम पहले लिखेंगे क्वेश्चन नंबर एक यहाँ पे, और एक लिखने के बाद हम क्वेश्चन में जो लिखा रहता है निम्नलिखित प्रश्नों में से कोई एक प्रश्न का उत्तर लिखिए, इस तरीके से लिखा रहता है, तो उसको भी हमें यहाँ पे लिखना है, क्योंकि हम Assignment बना रहे हैं और ये हमें होमवर्क मिला है, तो हम होमवर्क जो मिला है हमें अच्छे तरीके से लिखकर उसके बाद हमको सबमिट करना है। तो हम सबसे पहले क्या लिखेंगे, निम्नलिखित प्रश्नों में से कोई एक प्रश्न का उत्तर लिखिए। जो क्वेश्चंस में कहा गया है उस पॉइंट को पहले लिखेंगे, उसके बाद जो क्वेश्चन पूछा गया है, तो यहाँ पे अगर क्वेश्चन में ऑप्शन है कि जैसे कि मान लीजिए कोई एक प्रश्न का उत्तर दे और उसके साथ में चार क्वेश्चन दिया हुआ है, तो चार में से जिस क्वेश्चन का हम आंसर लिखेंगे उस क्वेश्चन को हम पहले यहाँ पे लिखेंगे। Nios में दो क्वेश्चन दिए जाते हैं और दो में ए और बी होता है। तो मान लीजिए हम बी क्वेश्चन लिख रहे हैं तो हमको यहाँ पे बी नंबर लिखना है, और बी नंबर लिखने के बाद यहाँ पे हम उस प्रश्न को लिखेंगे, उस क्वेश्चन को लिखेंगे जिसका हम आंसर लिखने वाले हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पे क्वेश्चन लिख दिए, और क्वेश्चन लिखने के बाद साथियों यहाँ पे जो है ना एक लाइन का गैप छोड़नी है, ध्यान रखना, एक लाइन पे एक लाइन का यहाँ पे गैप छोड़नी है। आंसर्स जो लिखेंगे हम यहाँ से लिखेंगे, <clears throat> answer हम यहाँ से लिखेंगे, यहाँ से स्टार्ट करेंगे आंसर लिखना, और यहाँ से लिखते लिखते अगर मेरा यहाँ तक आ गया और यहाँ पे फुल स्टॉप हो जाता है, यहाँ पे समाप्त हो जाती है, तो हम यहाँ से गिन कर, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इस चीज़ को आप नोट कीजिए, बहुत सारे बच्चे गलती करती हैं और सटा देते हैं क्वेश्चन वन और टू को, इतना सटा देते हैं कि जो चेक करने वाले होते हैं उसको पता ही नहीं चलता है क्वेश्चन कौन सा ए है और कौन सा बी है। तो इस चीज़ों का ध्यान रखें। यहाँ पे हमेशा आपको कम से कम चार लाइन का, कम से कम चार लाइन आप यहाँ पे खाली छोड़ दें, गैप छोड़ दें। उससे क्या होगा, जब चेक करेगा तो उसको स्पष्ट दिखाई देगा कि इसका आंसर यहाँ तक है, और उसके लिए जो मार्क्स जो बिठाएगा, जो वो मार्क्स बिठाएगा वो यहाँ पे वो बिठा सकता है। दो नंबर मिला, चार नंबर मिला, यहाँ पे वो लिखेगा। उसके बाद जब हम दूसरा क्वेश्चन लिखेंगे तो दूसरा क्वेश्चन में भी सेम करना है। पहले हम क्वेश्चंस का जो हेडिंग है निम्नलिखित प्रश्नों में से वो लिखेंगे। उसके बाद कौन सा क्वेश्चन कर रहे हैं, ए का आ, ए कर रहे हैं कि बी कर रहे हैं, वो हमको लिखना है। और फिर क्वेश्चन लिखने के बाद फिर हमको यहाँ से एक लाइन छोड़ के आंसर लिखने हैं। तो आपने देख लिया कैसे लिखने हैं असाइनमेंट। और आप यहाँ पे जो यूज करेंगे पेन, कलम कौन सा यूज करें असाइनमेंट लिखने के लिए, तो दोस्तों यहाँ पे आप ब्लैक पेन से क्वेश्चंस लिखें और ब्लू पेन से आंसर लिखें। ये सही तरीका है असाइनमेंट लिखने का। अगर आप इस तरीके से सारा असाइनमेंट लिखते हैं तो आपको हंड्रेड परसेंट मार्क्स मिलेगा, बिल्कुल आपको हंड्रेड परसेंट मार्क्स मिलेगा। इस बात को आप नोट कर लीजिए और आप इसी तरीके से असाइनमेंट लिखिए, ठीक है। और जैसे कि एक डायग्राम आता है, है ना, मान लीजिए किसी क्वेश्चंस में अगर पिक्चर आ गया कि यहाँ पे पिक्चर आप, आपको बनाने हैं, इमेज बनाने हैं, तो किस पेज में बनाएं, आप यहाँ पे एक पेज में बनाकर पेस्ट भी कर सकते हैं। क्वेश्चंस के नीचे ही होना चाहिए वो पिक्चर, ये नहीं कि इसका क्वेश्चंस यहाँ है, इसका पिक्चर हम अपोजिट साइड जो ब्लैंक पेज है उस पे हम। तो समझ गए आप कि क्वेश्चंस के नीचे ही उसका चित्र बनाने के लिए अगर बोला है क्वेश्चंस के नीचे ही बनना चाहिए। मान लीजिए यहाँ पे आपका क्वेश्चन खत्म हो गया और दो लाइन बचा है, तब आप इसका आंसर जो चित्र बनेगा वो अपोजिट साइड में बना सकते हैं, ठीक है। इस चीज़ों को आप ध्यान रखेंगे। उसके बाद यहाँ पेज नंबर लिखना जरूरी है, यहाँ पे आपको पेज नंबर लिखना बहुत जरूरी है। हर पेज में पेज नंबर होना चाहिए, ठीक है। तो इस तरीके से आप यहाँ पे पेज नंबर लिखेंगे, हर पेज में पेज नंबर एक दो तीन चार इस तरह से लिखेंगे। और इसके ऊपर में कवर पेज जरूर लगाना है। कवर पेज के लिए आ, मैंने कई सारे वीडियो बनाए हुए हैं, आप उनको देख सकते हैं किस तरीके से कवर पेज बनता है। तो इस चीज़ों को आप नोट जरूर करें। और पेज जो है Nios assignment के लिए पेज आपको इसी तरह से ए फोर साइज का मार्केट में मिल जाएगा लूज शीट में।
तो इसी तरीके का पेज जो है, जो आपको शो हो रहा है यहाँ पे दिख रहा है, इस तरीके के पेज लेने हैं, ठीक है। तो इस वीडियो में हम इतने ही। अब हम नेक्स्ट वीडियो में जानेंगे कि Nios में का जो एग्जाम होता है उसमें एग्जाम में कैसे लिखें, ये हम नेक्स्ट वीडियो में बतलाएंगे। तो आप हमारे चैनल को चैनल पे बने रहिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और हमें सपोर्ट करें। धन्यवाद।